हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक शीट मास्क का रिव्यू और डेमो दोनों ही आपके साथ शेयर करूंगी। इससे पहले जो लोग मेरे चैनल पे नए आए हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल बटन को भी क्लिक करो। तो चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज जिस शीट मास्क का रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करूंगी दोस्तों, वो है मास्किंग का शीट मास्क। ये जो मास्किंग का शीट मास्क है दोस्तों, ये है Tea Tree & Matcha Tea का, और मैंने इसे smytten से बाय किया था विथ वन ट्रायल पॉइंट। अगर आप smytten से बाय करना चाहते हो तो मैं आपको smytten का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, और अगर किसी और वेबसाइट का लिंक मुझे मिल जाए तो वो भी मैं आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे दूंगी। ये मास्किंग का फेशियल शीट मास्क है with tea tree and matcha tea, और ये 20 ग्राम की पैकेजिंग में आता है दोस्तों, और ये ऑल स्किन टाइप के लिए है दोस्तों। अगर मैं बात करूँ इसका प्राइस का, तो इसका जो प्राइस है दोस्तों वो वन फोर्टी नाइन रुपीज़ है, और इसका जो शेल्फ लाइफ है दोस्तों वो 3 इयर्स है। तो यहाँ पर सब कुछ मेंशन है दोस्तों। तो यहाँ पर लिखा है दोस्तों, ये Green tea और माचा टी जो है वो सीबम को कंट्रोल करता है और आपकी स्किन पे जो सूजन है उसे भी ये रिड्यूस करता है। तो अगर मैं बात करूँ Green tea का बेनिफिट क्या है दोस्तों, तो Green tea जो है वो स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन करता है दोस्तों। स्किन को एक बहुत ही अच्छा नेचुरल सा सॉफ्ट बनाता है। जिनका ऑयली स्किन है उनका जो एक्सेस ऑयल होता है उसे कंट्रोल करता है ये Green tea, और स्किन में एक इफेक्टिव ग्लो लाता है। और अगर आपकी स्किन में हल्का फुल्का इन्फेक्शन है तो उसे भी ये कंट्रोल करता है। और माचा टी का जो बेनिफिट्स है दोस्तों वो है, ये आपकी एक्ने को कंट्रोल करता है, आपकी स्किन को ये बहुत ही अच्छा हेल्दी और ग्लोइंग बनाता है, साथ ही ये आपकी स्किन से एक्सेस ऑयल जो है वो कंट्रोल करता है, स्किन एजिंग का जो प्रॉब्लम है उसे भी ये प्रिवेंट करता है, स्किन को स्मूथ बनाता है और सन डैमेज से भी प्रोटेक्ट करता है स्किन को। तो ये काफ़ी अच्छा शीट मास्क है उन लोगों के लिए जो जिनका स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, और इस समर सीजन में तो हर किसी का जो स्किन है वो ऑयली हो जाता है दोस्तों। तो मेरा जो स्किन है वो ऑयली तो कॉम्बिनेशन है, पर ड्यूरिंग इन समर मेरा जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाता है और काफ़ी जो एक्ने और पिंपल का प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने इसीलिए इस शीट मास्क को बाय किया था। और एक शीट मास्क जो है दोस्तों वो आपको 9 डेज तक के लिए सीरम का जो वर्क है वो करता रहता है। 9 से 10 डे के बाद आप एक दूसरा शीट मास्क यूज़ कर सकते हो, पर इस बीच आप कोई भी शीट मास्क या फिर फेस मास्क अप्लाई मत करना, वरना इसका जो वर्क है वो ख़त्म हो जाएगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरा जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ऑयली और थोड़ा बहुत पिंपल भी हुआ है, तो बहुत ज़्यादा गंदा दिख रहा है। तो अब मैं इस शीट मास्क को अप्लाई करूंगी और आप क्लीन फेस पे ही शीट मास्क अप्लाई करना। पहले अपने फेस को अच्छे से फेस वॉश से वॉश कर लेना, उसके बाद अगर आप चाहते हो तो कोई स्क्रब भी अप्लाई कर सकते हो, और उसके बाद ही आप कोई शीट मास्क अपनी फेस पे अप्लाई करना। और आप देख सकते हो इसका जो स्मेल है दोस्तों वो एकदम से Green tea वाला स्मेल है, और ये जो शीट मास्क है दोस्तों, ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे और इसका टू लेयर्स है, ठीक है। आ, एक जो है वो आपकी शीट मास्क का ही है, पर एक जो लेयर है वो आपकी शीट मास्क को प्रोटेक्ट करने के लिए सेकेंड लेयर इसमें रखा है, तो मैं उसे निकाल लूँगी। तो शीट मास्क मैंने अप्लाई कर लिया है दोस्तों, और मैं अब इसे 30 मिनट्स से लेकर 40 मिनट्स तक अपनी फेस पे रखूँगी और जब तक ये ड्राई ना हो जाए पूरी तरीके से। हालांकि ये शीट मास्क जो है वो ऑल स्किन टाइप के लिए है, पर मैं इसे उन लोगों को रिकमेंड करूंगी जिनका स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है और एक्ने और पिंपल का प्रॉब्लम है, क्योंकि ये इस शीट मास्क को अप्लाई करने के बाद पाँच से सात दिन तक मेरा जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ऑयल फ्री रहा था, बिल्कुल भी एक्सेस ऑयल का कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ था, स्किन बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो गया था, बहुत अच्छा फील हो रहा था मुझे। तो ये शीट मास्क हाईली रिकमेंड है ऑयली स्किन वालों के लिए ड्यूरिंग समर सीजन। तो चलो फ्रेंड्स, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।